चैलेंज है, चैलेंज, चैलेंज स्वीकार करिए।
आज मैं आप लोगों को एक कहानी सुनाती हूँ, एक बाबा की, जो दावा करते हैं कि कई लाइलाज बीमारियां वो दवा के बिना ही ठीक कर देंगे। उनका ये भी दावा है कि रूस यूक्रेन युद्ध भी वो खत्म कर सकते हैं। तो हुआ क्या कि एक बार एक माँ अपने बच्चे को लेकर उनके पास पहुंची बच्चे का इलाज कराने के लिए। वहां पहुंचकर बाबा के लोगों ने उनसे हजार दो हजार रुपए लिए और एक हवन कराया। फिर बाबा के पास लेकर गए। बाबा ने एक मंत्र पढ़ा और फिर क्या, काम हो गया, बच्चे के सारे रोग दूर हो गए। आप सोच रहे होंगे कि मैं बाबा बागेश्वर की बात कर रही हूँ, लेकिन नहीं, मैं बात कर रही हूँ karauli sarkar की, जो आजकल कुछ ज्यादा ही चर्चे में है। तो आज जानते हैं कि कौन है Karauli Baba और कैसे होते हैं उनके चमत्कार। Hello and welcome to Uncut, मैं हूं आपके साथ आशीष सिंह। खबर में आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करिए। करौली जी की कहानी तो बहुत पहले ही शुरू हो गई थी, लेकिन लोगों ने इनको पहचानना 2019 से शुरू किया। Karauli Sarkar baba डॉक्टर संतोष सिंह भदौरिया का अपराधी से बाबा बनने का सफर बहुत ही ज्यादा दिलचस्प है। रिपोर्ट्स के अनुसार संतोष सिंह भदौरिया ने खुद को आर्थिक रूप से मजबूत बनाने के लिए आयुर्वेदिक और प्राकृतिक चिकित्सा अस्पताल बनाया था। उसके अस्पताल में फिजियोथेरेपी के लिए लोग ज्यादा जाया करते थे, लेकिन Santosh Bhadoria को इससे भी प्रॉफिट नहीं हुआ। इसके बाद 2017-18 में उनके पूर्वजन मुक्ति केंद्र उन्होंने खोला और करौली सरकार बन गए। संतोष सिंह पर 92 से 95 के बीच हत्या और 7 एलएसी समेत कई धाराओं में मुकदमे दर्ज हुए हैं। पहले तो वो पुलिस से बचने के लिए किसानों का नेता बन गए। किसानों का नेता बनकर जमीनों पर अवैध कब्जे करने लगे। इन पर कोतवाली थाने में चर्च की जमीन का एग्रीमेंट कराकर पैसे हड़पने का भी आरोप है। बिधुन के भूटान पट्टा सरकारी दस्तावेजों में हेराफेरी कर आश्रम इन्होंने बना लिया। इसके बाद यूट्यूब पर तंत्र मंत्र के जरिए समस्याओं को हल करने के वीडियोस अपलोड करने लगे और धीरे धीरे करके संतोष सिंह भदौरिया बन गए Karauli Baba, जिनका कोई भी मंत्र खाली नहीं जाता है। ये रूस और यूक्रेन युद्ध को भी खत्म कर सकते हैं, लेकिन पता नहीं क्यों ज़ेलेंस्की बाबा के पास जाते ही नहीं है। खैर हटाओ, बाबा कितने इफेक्टिव हैं ये तो या उनके भक्त बता सकते हैं या वो खुद। और भक्त बाबा के ऐसे हैं कि बाबा के ऊपर वो जान लुटा दे। बाबा के भक्त उन्हें पैसे से भर कर रखते हैं एकदम कंठ तक। तभी तो बाबा जी 20 करोड़ रुपए सिर्फ टैक्स में ही दे देते हैं। 20 करोड़ रुपए टैक्स देने वाले बाबा 3 रेंज रोवर के काफिले से घूमते हैं और उनका पूरा आश्रम 14 एकड़ में फैला हुआ है। बाबा की खुद की एक कोठी भी है जहां पर वो अपने परिवार के साथ क्वालिटी टाइम बिताते हैं। बाबा के दरबार में रोज के करीब 3500 से 5000 भक्त आते हैं और अमावस की रात तो यह आंकड़ा 20,000 पार कर जाता है। बाबा के आश्रम में आने के लिए मोटी फीस लगती है। उसके बाद हवन कराने में 35,000 रुपए और अगर 9 दिन का हवन करा रहे हैं तो 31,500 में वो 9 दिन का हवन होता है और इमरजेंसी का इलाज 1,51,000 में।
बाबा जी बैलेंस बैलेंस बोलकर लोगों का बैंक बैलेंस ही खाली कर देते हैं। तो अब बाबा बागेश्वर के बाद karauli sarkar का नाम कुछ ज्यादा ही तेजी से सामने आ रहा है। बाबा का दावा है कि वो कोई भी बीमारी को बिना दवाई के ठीक कर सकते हैं। अगर आप इनके वीडियोस को देखें तो आपको दिखेगा कि ये उंगली घुमा करके और बैलेंस बैलेंस मंत्र फूंक करके लोगों का brain tumor ही ठीक कर देते हैं और उनसे फिर सवाल पूछते हैं कि अब कैसा दिख रहा हूं मैं, मैं क्या तुम्हें साफ दिख रहा हूं? और भक्त ऐसे कि उनको सारी चीजें इस मंत्र के फूकने के बाद साफ सुथरी दिखने लगती है। बाबा नहीं भी तो एक दिन में कम से कम 70 से 90 लाख रुपए रोजाना कमाते हैं। तो अब ये बाबा karauli sarkar कितने इफेक्टिव हैं, अगर आप उनके भक्त हैं तो कमेंट करके हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। और अगर आप उनके भक्त नहीं हैं, आप जानना चाहते हैं उनके बारे में और आपने कुछ पढ़ा है, कुछ जाना है उनके बारे में, तो भी कमेंट करके अपनी राय जरूर रखें, क्योंकि अगर ये बाबा वाकई अच्छे हैं, वाकई उंगली घुमा करके brain tumor ठीक कर सकते हैं, तो इनके इलाज को पूरे दुनिया में फैला देना चाहिए। और ज़ेलेंस्की अगर हमारी वीडियो देख रहे हैं तो उनको भी बाबा से सीधा संपर्क करना चाहिए, क्योंकि रूस और यूक्रेन का जो युद्ध है, बाबा का दावा है कि ये उसको भी खत्म करवा सकते हैं। ऐसे तमाम बड़े खबरों से अपडेटेड रहने के लिए आपको Uncut को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना होगा। मैं थी आपके साथ आशीष सिंह।